गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है मई 11, 2022 और हम लोग करने वाले हैं the Hindu newspaper की एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और रोज की तरह फिर से खूब सारे आर्टिकल्स आपके लिए मैं लेके आया हूं, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग पढ़ने वाले हैं कि फ्रंट पेज पे क्या रहेगा, फिर हम लोग श्रीलंका के क्राइसिस के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि श्रीलंका का क्राइसिस अल्टीमेटली बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुका है, बेसिकली अभी कंट्रोल के बाहर हो चुका है। तो इसके बारे में बात करेंगे, सिचुएशन क्या चल रही है श्रीलंका में, क्योंकि हमारा नेबर है, बहुत इमीडिएट नेबर है, इसलिए श्रीलंका के अंदर क्या हो रहा है ये इंडिया को भी इम्पैक्ट करता है। Sedition Law के बारे में दोबारा से न्यूज़ में है, थोड़ा सा देखेंगे, ज़्यादा नहीं, जो चीज़ें हम लोग ऑलरेडी पहले कर चुके हैं उसको देखने का जरूरत नहीं है। गवर्नमेंट का यहाँ पे क्या पर्सपेक्टिव है Sedition Law को लेके, क्योंकि आजकल एक्चुअली सुप्रीम कोर्ट और गवर्नमेंट के बीच में जो है थोड़ा सा एक डिस्प्यूट, मैं बोलूँ थोड़ा सा एक इशू चल रहा है Sedition Law को लेके, तो इसके बारे में थोड़ा सा बात करेंगे। Minority Status के बारे में बात करेंगे, छोटा सा न्यूज़ है, सिर्फ और सिर्फ थर्टी सेकंड का न्यूज़ है, आपको इसके बारे में बताऊंगा क्या है। Inflation और Liquidity, ये आज का editorial सेक्शन है जो कि रंगराजन जी ने लिखा है, जो कि इतने बड़े इकोनॉमिस्ट रहे हैं, तो जीएस पेपर थ्री को हम लोग कवर करेंगे। Birds और Threats थोड़ा सा ये देखेंगे एक्सप्लेनर सेक्शन में। इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप क्या होता है, यहाँ पे मैं आपको ये भी बताऊंगा कि हमारी जो इंडियन आर्मी होती है उसका स्ट्रक्चर क्या होता है, उसका ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है। इंटीग्रेटेड ये जो बैटल ग्रुप है ये क्या होते हैं, इसके अंदर हम लोग चेंज क्यों कर रहे हैं, और फिर पढ़ेंगे थोड़ा सा Social Media के बारे में। तो यही रहने वाली हैं आज की न्यूज़। चलिए आगे बढ़ते हैं सीधा, ज़्यादा वेट बिल्कुल भी नहीं करते हैं। तो देखिए ये है आज का पहला पेज, फ्रंट पेज नहीं है, फ्रंट पेज तो दूसरे वाला है। तो इसमें इन्होंने क्या किया, सिर्फ और सिर्फ एक स्पेशल एडिशन डाला है आज न्यूज़पेपर में, जिसमें ये सिर्फ और सिर्फ इन्होंने श्रीलंका के क्राइसिस के बारे में बात किया है। देखिए श्रीलंका का क्राइसिस इतना ज़्यादा बढ़ गया ना, एक इंसिडेंट से आपको पता चल जाएगा। जो महिंदा राजपक्षा जी वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर थे, अभी पहले राष्ट्रपति भी रहे हैं, और इनके भैया घर के अंदर घुस के लोगों ने घर में आग लगा दी, घर में घुस गए और आर्मी मिलिट्री को जो है इनको रेस्क्यू करना पड़ा और अभी किसी अननोन लोकेशन पे हैं। तो सोच के देखिए, जब भैया किसी कंट्री का प्रेसिडेंट, किसी कंट्री का राष्ट्रपति, वहाँ के प्राइम मिनिस्टर, वहाँ के मिनिस्टर्स ही सेफ नहीं हैं, उससे ज़्यादा कंट्री की हालत ज़्यादा नहीं हो सकती, इससे ख़राब नहीं हो सकती। इमरजेंसी वहाँ पे डिक्लेयर कर दी गई है और प्रोटेस्टर्स को shoot and sight, sight and shoot का जो है उन्होंने ऑर्डर दे दिया है। अगर कोई भी वायलेंस करता हुआ नजर आएगा तो आर्मी का खुली छूट है कि भैया उसके माथे में आप गोली मारिए। इतनी ज़्यादा सिचुएशन टेंस हो चुकी है, क्योंकि काफ़ी समय से श्रीलंका के अंदर मोर और लेस जो प्रोटेस्ट चल रहे थे वो पीसफुल थे।
लेकिन अब अल्टीमेटली वो बहुत ज़्यादा वायलेंट हो गए हैं। तो इससे सिचुएशन का पता लगता है। India guided by the Sri Lanka interest. अब इस पूरे मामले में इंडिया ने भी अपनी स्टेटमेंट दिया है। इंडिया ने कहा है that we are with the people of Sri Lanka. देखिए, सीधा उन्होंने ये नहीं कहा कि भैया जो वहाँ पे वायलेंस हो रहा है उसको सपोर्ट करते हैं, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट ने जो है राजपक्षा गवर्नमेंट का भी सपोर्ट नहीं किया है, क्योंकि हम लोग लोगों की नज़रों में ये नहीं दिखना चाहते कि वहाँ की जो सरकार है जिसने इतना ज़्यादा मिसमैनेजमेंट किया है, इंडिया उनको सपोर्ट कर रहा है। ठीक है, देखिए मिसमैनेजमेंट तो उन्होंने किया ना, उन्होंने वहाँ पे करप्शन किया या उन्होंने वहाँ पे जो बिल्कुल एक अपनी इकोनॉमी को मिसमैनेज किया, तो हमारा तो उसमें कसूर नहीं है। तो इंडिया ने कहा है that we are with the people, लेकिन हम लोगों ने राजपक्षा गवर्नमेंट का सीधा सीधा सा यहाँ पे बिल्कुल भी नाम नहीं लिया है। हालांकि उनको सपोर्ट इंडिया जो कर सकता था वो इंडिया ने किया है अपने हिसाब से उसको स्टेबल बनाने के लिए, लेकिन जब सिचुएशन हाथ से ज़्यादा निकल चुकी है तो भैया इंडिया इसमें क्या ही कर सकता है। तो इंडिया बेसिकली दोनों तरफ से थोड़ा सा फंस गया है और हम लोगों ने एक बीच वाला रास्ता यहाँ पे अपनाने की कोशिश की है। मिडल वे हमेशा वही होता है, आप ना पूरी तरह से उस साइड को सपोर्ट करो ना पूरी तरह से उस साइड का सपोर्ट करो, तो जब आप मिडल वे में चलते हो तो आपके पास ऑप्शंस ओपन रहते हैं, राइट। इंडिया ने कहा देखिए भैया हम तो डेमोक्रेसी को सपोर्ट करते हैं, स्टेबिलिटी को सपोर्ट करते हैं, इकोनॉमी रिकवरी को सपोर्ट करते हैं। इंडिया ऑलरेडी तीन चार बिलियन डॉलर के आसपास का उनको हेल्प दे चुका है। क्रेडिट स्वैप डील हम लोगों ने किया, इवन हम लोग आईएमएफ के अंदर भी हम लोगों ने जो है सपोर्ट किया है कि आईएमएफ को हम लोगों ने रिक्वेस्ट किया है कि प्लीज़ आप जल्दी से जल्दी श्रीलंका को सपोर्ट करें। और उसके अलावा हम लोगों ने खासकर तमिलनाडु की गवर्नमेंट ने खूब सारा राइस और खूब सारा जो है मेडिकल सप्लाईज भी इंडिया गवर्नमेंट ने वहाँ पे भेजी हैं। तो वो सारी की सारी चीज़ें इंडिया जितना कर सकता था डेफिनेटली हम लोगों ने किया है, क्योंकि देखिए ये सिचुएशन जो श्रीलंका के अंदर चल रही है इसका इंडिया के ऊपर सीधा सीधा इंपैक्ट है। पहली बात तो श्रीलंका के अंदर अगर पीस होगा तो वहाँ पे कुछ एंटी इंडिया एलिमेंट भी हो सकते हैं, पूरा इंडियन ओशन के अंदर डिस्टर्बेंस हो सकता है। दूसरी बात ये है कि वहाँ पे बहुत सारे तमिलियंस रहते हैं और नॉर्मल श्रीलंकन्स भी रहते हैं, तो अगर वहाँ पे सिचुएशन बहुत ज़्यादा टेंस होता है तो इंडिया में जो है रिफ्यूजी प्रॉब्लम भी बढ़ सकती है। अब उस केस में इंडिया उनको मना नहीं कर पाएगा और ऑफ कोर्स अभी से ही कुछ रिफ्यूजीज इंडिया में आना शुरू हो भी गए हैं, तो सिचुएशन वो भी हमारे लिए टेंस हो सकती है, राइट। और चाइना वाला एंगल भी डेफिनेटली यहाँ पे है, जिसको अभी हम लोग थोड़ा डिस्कस करेंगे, वो एक्चुअली यहाँ पे दिया हुआ है। देखिए अगला आर्टिकल कहता है China infra projects in the focus as the crisis worsen. तो चाइना ने वहां पे बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट लगाया है। पिछले यार दस बारह सालों में राजपक्षा जो भाई बंधु जितने भी हैं ये लोग, ये चाइना के काफ़ी क्लोज हैं बेसिकली, खासकर महिंदा राजपक्षा। ये चाइना से इतने ज़्यादा क्लोज हैं, चाइना ने इनको बड़े बड़े सपने दिखाए। उन्होंने कहा कि श्रीलंका, देखो ये मतलब एक बिल्कुल सीरियस बात है।
श्रीलंका यहाँ है, ठीक है, और ये जो है ग्लोबल रूट है, तो इधर से हमारा जो है मलक्का स्ट्रेट है, राइट, और मलक्का स्ट्रेट से होते हुए, और यहीं पे हमारा पड़ता है सिंगापुर, राइट। और जितने भी शिप जाते हैं मिडिल ईस्ट से या अफ्रीका से, जो कि साउथ ईस्ट कंट्री की तरफ जाते हैं, चाइना में जाते हैं, जापान में जाते हैं, वो सब मलक्का स्ट्रेट से होकर गुजरते हैं और यहाँ पे पड़ता है आपका सिंगापुर। और सिंगापुर इतना ज़्यादा रिच कंट्री है, इसके पीछे बहुत बड़ा रीज़न है ये शिप्स। तो ये जब सिंगापुर से गुजरते हैं तो यहाँ पे ऑन लोडिंग और अनलोडिंग करते हैं सामान की, और वहाँ पे बहुत सारा टोल टैक्स भी पे करते हैं, जिसकी वजह से सिंगापुर जो है इतना रिच कंट्री है। तो चाइना ने बेसिकली श्रीलंका को ये सपना दिखा दिया कि यार तुम्हारी लोकेशन तो बहुत ज़बरदस्त है, और एक्चुअली में है भी, तो हम लोग ऐसा करते हैं ना, आपकी कंट्री में दो चार पोर्ट डेवलप कर देते हैं, तो ये जो बेनिफिट आजकल सिंगापुर को मिलता है वो बेनिफिट आपको मिलेगा। तो वो जो शिप आएंगे वो आपकी कंट्री में होल्ड करेंगे, यहाँ पे लोडिंग अनलोडिंग करेंगे, उसके बाद वो यहाँ से जाएंगे जहां भी उनको जाना है, आते हुए भी और जाते हुए भी। हम अब, और उसके लिए अब श्रीलंका वालों ने बोला भैया बात तो आपकी ठीक है, लेकिन हमारे पास पैसा तो नहीं है, सारा खेल तो रोकड़े का है। उन्होंने कहा कोई बात नहीं बेटा, रोकड़ा मेरे से ले लो और बहुत ही चीप इंटरेस्ट रेट पे दूंगा आपको, और जब आपका मन करे चुका देना और मन नहीं करे तो वो मुझे बता देना। तो अच्छा सर आप उस केस में क्या करोगे? जब अगर आप इंटरेस्ट रेट नहीं चुकाओगे, अगर आपका मन नहीं करेगा, तो मैं क्या करूंगा, आपसे वो पोर्ट वगैरह जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको क्या करूंगा, लीज पे ले लूंगा। कितने सालों के लिए? 99 ईयर्स के लिए। उसके बाद आप ऐश करना और मैं भी ऐश करूंगा। ये बेसिकली श्रीलंका चाइना का यहाँ पे प्लान था, और सिर्फ श्रीलंका के अंदर ही नहीं, कई सारी कंट्रीज में चाइना का ये प्लान रहा है, जिसे कहा जाता है डेट ट्रैप। क्योंकि चाइना को पता है कि छोटा सा कंट्री है, लोगों की इनकम बहुत ज़्यादा है नहीं, राइट, और अचानक से आप सिंगापुर को रिप्लेस थोड़ी ना कर सकते हो भैया, उसके लिए पूरा फाइनेंशियल और पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर, पॉलिटी, उस बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं, अचानक से उसको हिलाना आसान नहीं है। तो हुआ ऐसा ही कि श्रीलंका के अंदर कई सारे प्रोजेक्ट ऐसे थे जो कि चाइना ने लिए हुए थे, जैसे वहाँ पे एयरपोर्ट वाला तो है ही है, हम्बनटोटा एयरपोर्ट का प्रोजेक्ट है वहाँ पे, है ना। उसके अलावा कई सारे इकोनॉमिक कॉरिडोर भी हैं वहाँ पे, कई सारे ब्रिज वगैरह वहाँ पे हैं, वो और कई जैसे हम्बनटोटा का एग्जांपल इसने दिया ही हुआ है। और बहुत सारे प्रोजेक्ट ऐसे हैं श्रीलंका के अंदर जो एक्चुअली बना तो दिए लेकिन उन पर काम बिल्कुल भी नहीं होता है। कोलंबा कोलंबो एयरपोर्ट आपने बनाया, वहाँ पे कोई आता नहीं। हम्बटोटा एयरपोर्ट आपने बनाया, वहाँ पे कोई आता नहीं। वहाँ पे कुछ प्राइवेट जो है कुछ पोर्ट्स वगैरह बनाई थी, वहाँ पे भी कोई आता नहीं। तो वो खाली पड़े हुए हैं। बड़े बड़े ऑडिटोरियम, एग्जाम्पल इन्होंने ये भी कही दिया था कि वहाँ पे एक पोर्ट सिटी प्रोजेक्ट चलाया था, चाइना से फंड हुआ था जो, और ऐसा माना गया था कि यहाँ पे दुनिया भर की सेलिब्रिटीज़ आएंगी और यहाँ पे बहुत कुछ होगा, टूरिज्म बढ़ेगा, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं भैया, कोई नहीं वहाँ पे आया। एक्चुअली उसको दुबई बनाने की बात चल रही थी कि इसको हम लोग दुबई जैसा बनाएंगे। दुबई तो छोड़ो, वो जो बेचारा बचा हुआ था वो भी खत्म हो गया। तो इतने सारे चाइना ने प्रोजेक्ट वहाँ पे चलाए हैं, अल्टीमेटली उन्होंने कोई भी इकोनॉमिक रिटर्न नहीं दिया।
इवन कई प्रोजेक्ट चाइना श्रीलंका के अंदर ऐसे हैं जो कि 2040 में 2045 में वो कवर होने वाले हैं, उस समय जाके वो पूरे होंगे। तो भैया रिवेन्यू तो तब जनरेट होगा, लेकिन लोन का जो इंटरेस्ट है वो तो आज से ही शुरू हो गया है। तो बहुत बुरी तरह से यहाँ पे मिसमैनेजमेंट किया गया है। तो अभी वहाँ की जो जनता का ध्यान है वो इसकी तरफ भी जा रहा है और चाइना के अगेंस्ट में भी एक्चुअली वहाँ पे प्रोटेस्ट हो रहे हैं। हालांकि इंडिया को लेके भी कोई बहुत अच्छा माहौल नहीं रहता है श्रीलंका के अंदर, वहाँ की जो लोकल पॉपुलेशन है, बट चाइना को लेके भी अभी काफ़ी ज़्यादा एंगर वहाँ पे है। तो ये थोड़ा सा पॉइंट था। देखिए ऐसा कहा गया है, आ, कल रात को एक रिपोर्ट आ रही थी कि हो शायद श्रीलंका के सोशल मीडिया पे चीज़ें चल रही हैं कि शायद महिंदा राजपक्षे जो इंडिया में भाग गए हैं अपनी फैमिली के साथ, आ, लेकिन ऐसा नहीं है, इंडियन गवर्नमेंट ने इसको मना कर दिया है। तो बेसिकली ये जब आपके घर में ही घुस गए, अब ये देखिए भाई साहब हैं, अब हुआ क्या श्रीलंका में कल राजपक्षा के सपोर्टर और इनके जो अपोजिट करने वाले हैं, प्रोटेस्ट करने वाले हैं, दोनों आपस में भिड़ गए। भिड़ गए तो वायलेंस हो गया, वहाँ पे कुछ लोग मारे भी गए अनफॉर्चुनेटली। और ये भाई साहब देखिए राजपक्षा जी का टैटू जो है अपनी चेस्ट पे जो है बैठे हुए हैं करवा के। अब ये रहते हैं इस तरह के पक्के वाले भक्त, एकदम पर पक्के वाले सपोर्टर रहते हैं। इनको आप कुछ भी करिए, ये उसको देखिए सीधी सी बात है ना, जब आपने किसी आदमी का टैटू ही बनवा लिया तो आप उसको अपोज नहीं कर सकते यार, चाहे आपका मन भी कर रहा हो, लेकिन उसको अपोज नहीं कर, बहुत मुश्किल हो जाता है जब आप इतने ज़्यादा स्टॉन्च सपोर्टर हो जाते हो किसी चीज़ को अपोज करना। और ऐसा बहुत सारे केसेस में देखा जाता है, है ना। रिलीजियस लीडर के जो लोग भक्त होते हैं, किसी पॉलिटिकल पार्टीज के हो सकते हैं, किसी भी आइडियोलॉजी के हो सकते हैं। जब आप किसी के इतने ज़्यादा एक्सट्रीम सपोर्टर हो जाते हो, ठीक है, उससे फिर पीछे हटना आसान नहीं है, चाहे वो लीडर चाहे वो कोई आदमी कितना ही घटिया काम क्यों ना करे, क्योंकि आपकी ईगो हर्ट होती है ना यार। पहले तो आपने पूरी दुनिया को बता दिया टैटू बनवा बनवा के, अपने घर में फोटो लगा ली, पोस्टर लगवा लिए, दुनिया भर की बातें सोशल मीडिया पे दुनिया भर की पोस्ट डाल दी। अब ये आपके लिए जो है इमोशनली और ईगो वाली बात आ जाती है कि अभी आप पीछे नहीं हट सकते। देखिए फैन होना अलग बात है, ठीक है, फैन होना अलग बात है। फैन वो होता है जो किसी भी आदमी का या किसी लीडर का, सेलिब्रिटी का, उसकी अच्छाइयों को लाइक करता है, लेकिन साथ के साथ उसके जो गलत चीज़ें होती हैं उसको आइडेंटिफाई करता है, वो होते हैं फैंस। फिर एक आते हैं सपोर्टर, ठीक है, जो आपकी कुछ पॉलिसीज को सपोर्ट करते हैं। फिर उसके बाद आते हैं भैया वो बड़े वाले जो अंधभक्त जिसको बोला जाता है। तो इस तरह के भैया अंधभक्त रहते हैं, वो हर जगह पे ही हैं। खैर ठीक है, तो समझदारी से काम करें, किसी के अंधभक्त ना बने, ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव हर चीज़ अपने दिमाग से देख के चलें। तो ये था पूरा श्रीलंका के क्राइसिस के बारे में। पहले इसके कारण क्या रहे हैं, क्या हो सकता है, क्या सॉल्यूशन है, उसके बारे में हम लोग पहले खूब बातें कर चुके हैं। तो श्रीलंका पे तो मेरे ख्याल से आप एक्सपर्ट हो ही गए होंगे अभी।
The Hindu का जो फ्रंट पेज है वो कहता है देखिए can sedition accused get protection ask Supreme Court. तो सुप्रीम कोर्ट के बीच में, गवर्नमेंट के बीच में थोड़ा इशू चल रहा है। और Sedition Law का आपको पता ही है कि हमारा जो आईपीसी है उसमें सेक्शन 124 ए रहता है और ये भैया अंग्रेजों के द्वारा बनाया गया था नाइनटीन एटीन सिक्सटीज़ के अंदर, राइट। तो इंडिपेंडेंट कंट्री में अभी पिछले कुछ सालों से एक्चुअली Sedition Law का काफ़ी ज़्यादा मिसयूज हो रहा है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट का भी मानना है। सरकार क्या करती है, किसी के ऊपर Sedition Law लगा देती है, उसको जेल में डाल देती है, जेल में डाल के रखती है उसको छः महीने तक, और छः महीने के बाद उसके ऊपर चार्जशीट भी फाइल नहीं होती और फिर उसको छोड़ दिया जाता है कि जाओ भैया। तो हज़ार लोगों के ऊपर Sedition Law अगर लगाया जाता है तो ये माना जाता है कि सिर्फ और सिर्फ पंद्रह से बीस केस में ही चार्जशीट फाइल होती है। तो कई बार जो है ऐसे जो कानून होते हैं उसका यूज़ किया जाता है अपोजिट, अपोजिट जो पॉइंट ऑफ व्यू होता है उसको दबाने के लिए। तो सुप्रीम कोर्ट ये भी पूछ रहा है सरकार को कि यार ये मतलब आपका इस पे क्या मानना है, आप जो ये मिसयूज हो रहा है, स्टेट गवर्नमेंट्स जो है वन ट्वेंटी फोर ए लगा रही हैं अलग अलग लोगों के ऊपर, तो वो ठीक नहीं है। तो जो केदारनाथ केस हुआ था नाइनटीन सिक्सटीज़ में, कि उसको दोबारा से you know क्या चेंज करने का समय आ, क्या बोल रहा हूं मैं, देखिए क्या क्या चेंज करने का समय आ गया है। सुप्रीम कोर्ट ने सीधा ये नहीं कहा कि मैं इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर करूंगा, सुप्रीम कोर्ट ने सिर्फ ये कहा कि अभी समय बदल गया है, ठीक है, चीज़ें ज़्यादा एक्टिव हो गई हैं, ओपन हो गई हैं, तो क्या Sedition Law को अभी हमारे स्टैट्यूट का पार्ट रहना चाहिए कि नहीं रहना चाहिए। उसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने जो है सरकार से जवाब मांगा था। सरकार ने जो है थोड़ा समय मांगा है और सरकार ने हिंट दिया है कि हम लोग Sedition Law के ऊपर बेसिकली बातचीत करने को तैयार हैं। तो हो सकता है सरकार या तो Sedition Law को पूरी तरह से ख़त्म करके एक नया कानून लाए, ऐसी भी पॉसिबिलिटी नज़र आ रही है। ऐसी भी पॉसिबिलिटी नज़र आ रही है कि हो सकता है सरकार Sedition Law को ख़त्म कर दे और यूएपीए को थोड़ा सा ज़्यादा और स्ट्रॉन्ग कर दे, ऐसी पॉसिबिलिटी भी नज़र आती है। तो उस पूरे मामले में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि देखो भैया डिले मत करो, आप ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा डिले कर चुके हो, क्योंकि आपके डिले के चक्कर में जो लोग जेल में बंद हैं वो तो बेचारे परेशान हो रहे हैं ना। तो और ये भी उन्होंने सरकार से पूछा है कि आपने कहा है कि मुझे समय दीजिए, तो उस समय आपने मांग तो लिया, क्या उस समय के बीच में आप उन लोगों को छोड़ोगे? क्योंकि देखिए जिसके ऊपर Sedition Law लगाया जाता है हर आदमी तो सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा सकता। हो सकता है कोई 200-400 लोगों में से कोई 2-4 लोग ही सुप्रीम कोर्ट में जाते हों। तो सुप्रीम कोर्ट जो है उनको जस्टिस देना चाहता है। बहुत सारे एक्सपर्ट हैं, सिविल सोसाइटी के लोग हैं, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, वो सब जो है इन चीज़ों के ऊपर सवाल उठा रहे हैं। तो फाइनली अच्छा है कि इस तरह के कानून के लेके सवाल उठ रहे हैं और डेमोक्रेसी है, डिबेट होना चाहिए। कानून जो इस तरह के रहते हैं उनके बारे में बातचीत होनी चाहिए जनता के बीच में, सरकार के बीच में। अच्छा है, मुझे तो बढ़िया लगता है कि होना चाहिए सारी चीज़ें। अब सरकार यहाँ पे क्या डिसीजन लेती है फाइनली वो सरकार का, पार्लियामेंट का वो पूरा रोल रहेगा, बट कम से कम एक डिबेट तो शुरू हुआ।
राइट। चलिए उसके बारे में देखते हैं बाद में कभी क्या बात रहेगी। Minority tag centre's U turn irks Supreme Court. देखिए माइनॉरिटी मतलब हम यहाँ पे रिलीजियस और लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी की बात कर रहे हैं, लेकिन ज़्यादा जो रोल है वो यहाँ पे रिलीजियस माइनॉरिटी का है, राइट। तो इंडिया में जो है मुस्लिम्स, क्रिश्चियंस, जैन्स, बुद्धिस्ट, ये सब हमारे सिख्स, वो माइनॉरिटी हैं। हिंदू माइनॉरिटी नहीं है, हिंदू मेजोरिटी हैं। लेकिन इंडिया में कम से कम दस स्टेट ऐसी हैं जहाँ पे न्यूमेरिकली न्यूमेरिकली हिंदूज माइनॉरिटी में है और कहीं दूसरी जो रिलीजन है जैसे कहीं पे क्रिश्चियंस, कहीं पे मुस्लिम्स, वो मेजोरिटी में हैं। तो किसी भी रिलीजन को माइनॉरिटी का दर्जा या मेजोरिटी का दर्जा कौन देगा, इसके लिए सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में अपना एक एफिडेविट दिया था। तो पहला जो एफिडेविट दिया गया था वो दिया गया था मार्च के महीने में। मार्च के महीने में सेंटर ने यह कहा था, सरकार ने, कि माइनॉरिटी डिक्लेयर करने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ सेंटर को ही नहीं है बल्कि स्टेट को भी है। ये कंकरेंट पावर है, अगर कोई स्टेट चाहे तो वह किसी पर्टिकुलर रिलीजन को माइनॉरिटी और मेजोरिटी डिक्लेयर कर सकता है। ऐसा 25 मार्च को कहा था। लेकिन एक एफिडेविट अभी कल भी पेश किया गया है 9 मई को, जिसमें सरकार ने बिल्कुल यहाँ पे पलटी मार लिया, यू टर्न है ना, बोलते हैं ना वो जज्बात बदल गए, समय बदल गया, तो वो जज्बात बदल गए एकदम से। सरकार ने एकदम पलटी मारी। सरकार ने पलटी मार के ये कहा कि नहीं साहब, स्टेट्स का यहाँ पे कोई रोल नहीं है, सारे का सारा रोल होता है किसका, सेंटर का रोल होता है। हाँ, अगर सेंटर कोई डिक्लेयर करना चाहती है तो वो स्टेट गवर्नमेंट का से कंसल्टेशन ले सकती है, लेकिन वो कंसल्टेशन ना तो बाइंडिंग है और ये सेंटर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो ले या ना ले। तो पलटी मारा पूरी तरह से। अब भैया सुप्रीम कोर्ट परेशान है, भैया पहले तो आप कुछ और कह रहे थे, उसके हिसाब से हम लोग कार्रवाई करते, अभी आप कुछ और कह रहे हो, तो आप एक जगह पे टिक क्यों नहीं रहे हो? तो सुप्रीम कोर्ट परेशान है। अब इस पे देखना रहेगा कि सरकार का दोबारा से इसके ऊपर क्या यू क्या जवाब यहाँ पे आता है, तो वो थोड़ा देखना रहेगा। एक हमारे पास आता है यहाँ पे editorial सेक्शन है जो कहता है control inflation by acting on the liquidity. तो सी रंगाराजन जी लिखे हैं, बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट हैं और बहुत अवार्ड भी जीते हैं, नीति आयोग के भी चेयरपर्सन रहे हैं, फाइनेंशियल जो सेक्रेटरी, बहुत कुछ रहे हैं। सी रंगाराजन जी के बारे में बताने की जरूरत नहीं है, आप इनकी बहुत सारी चीज़ों के बारे में पढ़ते हो। बिलो पॉवर्टी लाइन की सी रंगाराजन कमेटी बनाई गई कई बार, राइट। तो इन्होंने आर्टिकल लिखा है। तो यार इतना बड़ा आदमी, इतने एक्सपर्ट और इनकी जो विजडम है वो हमारे साथ अगर शेयर कर रहे हैं तो हम कौन होते हैं उनको नेगलेक्ट करने वाले। और बिल्कुल ए पॉलिटिकल है ये, पॉलिटिकल बिल्कुल भी नहीं है। ए पॉलिटिकल का मतलब होता है जो चीज़ें पॉलिटिकल नहीं होती हैं, तो हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो इन्होंने बेसिकली एक रिलेशन एस्टेब्लिश करने की कोशिश की है between inflation and the liquidity.
लिक्विडिटी का मतलब होता है मनी सप्लाई। Inflation मतलब आपका समझ में आई गई होगा, महंगाई होती है, प्राइस राइज जिसको बोला जाता है, हिंदी में इसको मुद्रास्फीति कहा जाता है। तो इसके बीच में, दोनों के बीच में क्या रिलेशन है, क्या आरबीआई ने अभी स्टेप लिए हैं, वर्ल्ड ओवर Inflation का क्या ट्रेंड चल रहा है, ये उसके बारे में ही है पूरा। और इसमें ऐसा कुछ भी नहीं जो हम लोगों ने पहले एनालिसिस में नहीं किया हो, ऑलरेडी पहले हम लोग एनालिसिस में इन बातों के बारे में बातें कर चुके हैं। तो देखिए, जब हम लोग Inflation की बात करते हैं दोस्तों, Inflation का मतलब होता है प्राइस राइज, ठीक है, over a period of time. और प्राइस राइज का मतलब ये नहीं होता कि भैया केले के दाम बढ़ गए तो इन, इन, Inflation आ गया। नो, Inflation का मतलब होता है जब ओवरऑल दाम बढ़ने शुरू हो जाते हैं चीज़ों के, और वो हमारी जो करेंसी है उसकी वैल्यू को इम्पैक्ट करने लगता है। क्योंकि जब जब Inflation होता है तो करेंसी की वैल्यू डिक्लाइन होती है, ये आपको पता ही होगा, है ना। और Inflation का जो जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व होता है उसके ऊपर भी इम्पैक्ट पड़ता है, और जो करेंसी एक्सचेंज होता है उसके ऊपर भी इम्पैक्ट पड़ता है। तो उसी के बारे में ये पूरा आर्टिकल बात करता है। कुछ पॉइंट मैंने यहाँ पे अपनी तरफ से ऐड किए हैं जो कि यहाँ पे ऐड नहीं किए गए थे। जैसे Inflation के क्या कारण हो सकते हैं, हम एक्चुअली Inflation के दो कारण होते हैं। एक Inflation होती है डिमांड पुल, दूसरी Inflation होती है कॉस्ट पुश। डिमांड पुल का मतलब ये होता है जब लोग डिमांड करने लगते हैं, ज़्यादा चीज़ें डिमांड करने लगते हैं। और लोग डिमांड क्यों करते हैं, पागल थोड़ी हैं लो, अब लोग डिमांड इसलिए करते हैं क्योंकि उनकी इनकम इंक्रीज हो गई है, सीधी सी बात है। उनकी सैलरी बढ़ गई है, उनकी वेजेस इंक्रीज हो गई हैं, इसलिए वो ज़्यादा डिमांड करते हैं, ठीक है। या फिर बैंकों से लोन मिलना सस्ता हो गया है, अगर आप इंटरेस्ट रेट कम हो जाता है तब भी लोग ज़्यादा डिमांड करना शुरू कर देते हैं। लोग कार लोन लेंगे, होम लोन लेंगे, मैरिज लोन लेंगे, राइट। तो डिमांड बढ़ने से Inflation बढ़ता है, सीधी सी बात है। दूसरी चीज़ होती है कॉस्ट पुश। जब कॉस्ट इंक्रीज हो जाती है, यहाँ पे मैं कॉस्ट की बात कर रहा हूँ, इन, इनपुट कॉस्ट की बात कर रहा हूँ बेसिकली मैं। जैसे मान लो जूते को बनाने के लिए लेदर चाहिए, अगर लेदर के ही प्राइस बढ़ गए तो जूते का प्राइस अपने आप ही बढ़ जाएगा, है ना। तो इस तरह की उसको बोलते हैं कॉस्ट पुश। जैसे आप ये समझ लीजिए, जैसे कपड़ा, जो कॉटन का कपड़ा है, तो भैया जब कॉटन की सप, जो सप्लाई है वो पीछे से कम हो जाएगी तो डेफिनेटली कॉटन का प्राइस इंक्रीज हो जाएगा, तो उससे जो कपड़ा बनेगा वो भी इंक्रीज हो जाएगा। इस तरह के Inflation को बोला जाता है कॉस्ट पुश, जब सामान की कीमत बढ़ जाती है because of the supply reasons. तो डिमांड और सप्लाई, ये दो तरह के रीजंस होते हैं। और हमारी कंट्री में दो इंडेक्स होते हैं, एक होता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, दूसरा होता है WPI which is wholesale price index. जो आरबीआई कंसिडर करता है अभी 2014 के बाद से वो सीपीआई करता है, उससे पहले डब्ल्यूपीआई किया जाता था। और इस समय इंडिया में डब्ल्यूपीआई और सीपीआई दोनों काफ़ी ज़्यादा हाई चल रहे हैं। सीपीआई को मेंटेन करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्चुअली आरबीआई की होती है, डब्ल्यूपीआई की भी होती है, बट आजकल वो फोकस ज़्यादा हम लोग सीपीआई पे करते हैं। सीपीआई की जो लिमिट रखी है आरबीआई ने वो कितनी रखी है, वो रखी गई है फोर परसेंट प्लस माइनस टू, मतलब अगर छः परसेंट से ज़्यादा इन्फ्लेशन हो जाती है तो वो भी वो भी खतरनाक है, और अगर टू परसेंट से कम हो जाती है वो भी खतरनाक है। दोनों केस में आरबीआई यहाँ पे स्टेप लेता है, ठीक है। तो रीजंस मैंने आपको बता ही दिए, मनी सप्लाई बढ़ जाता है या फिर गुड्स सप्लाई जो है उसके ऊपर इंपैक्ट पड़ता है, है ना। जब पीछे से या सप्लाई कम हो गया तो वो सारी चीज़ें हैं। तो इसका सोल्यूशन क्या है? इन्फ्लेशन तो बढ़ गया, डिमांड बढ़ गई या सप्लाई कम हो गई, दोनों चीज़ों से इन्फ्लेशन हो सकता है। जो यूजुअली जो सोल्यूशन जो पूरी दुनिया भर में जो अप्लाई किया जाता है वो उसको बोलते हैं कीनीशियन वे। कीन्स जो है एक ब्रिटेन में रहने वाले एक बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट हुआ करते थे नाइनटीन फिफ्टीज़ और सिक्सटीज़ में। इन्होंने ये चीज़ कही थी, इन्होंने कहा था जब जब इकोनॉमी जो जब जब इन्फ्लेशन होगा, या फिर ऐसा कहा था, हाँ इन्होंने कहा था कि जब जब जो है इकोनॉमिक ग्रोथ कम होगा, ठीक है, लोग जो है इंडस्ट्री डाउन जाएगा, तो आप उसकी डिमांड बढ़ाइए, ठीक है, मनी सप्लाई बढ़ाइए। बेसिकली उन्होंने कहा था कि अगर इकोनॉमी डाउन जा रही है तो मनी सप्लाई को बढ़ाओ, और अगर इकोनॉमी बहुत ज़्यादा, इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हो गई है तो आप मनी सप्लाई को कम करो। ये उन्होंने कहा था। और उन्होंने कहा था कि मनी सप्लाई का सीधा सीधा सा रिलेशन होता है गवर्नमेंट स्पेंडिंग के बारे में। अगर मान लो कंट्री में एम्प्लॉयमेंट नहीं है तो सरकार क्या कर सकती है? सरकार खर्चा कर सकती है, सरकार रोड बना सकती है, पोर्ट्स बना सकती है, ब्रिजेस बना सकती है, स्कूल्स बना सकती है, दुनिया भर का इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, तो सरकार वो बनाए। अब वो बनाएगी सरकार तो लोगों को हायर करेगी, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी तो लोगों की इनकम बढ़ेगी, लोगों की इनकम बढ़ेगी तो ज़्यादा खर्चा करेंगे, जिससे हमारी इकोनॉमी चलना शुरू हो जाएगी। सीधी सीधी सी बात है, राइट। और अगर इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है, मनी सप्लाई बहुत ज़्यादा हो गई है, तो मनी सप्लाई को आप कम कर सकते हो। तो इसको कहा जाता है कीन्सियन मेथड। ये जो कीन्सियन मेथड होता है बेसिकली, वो अभी पेंडेमिक के दौरान क्या हुआ, पेंडेमिक के दौरान कीन्सियन मेथड को अप्लाई किया गया। जब 2008-2009 में वर्ल्ड क्राइसिस आया था उस समय भी इसको अप्लाई किया गया था। तो ये किया जाता है by all the countries, India में भी ऐसा ही किया जाता है। बट यूजली क्या होता है, ये जो कीन्सियन मेथड होता है वो तब काम करता है जब प्रॉब्लम सिर्फ मनी सप्लाई की होती है, लेकिन जब प्रॉब्लम गुड्स की होती है, जब भैया पीछे से प्रोडक्शन ही नहीं हो रही है, उस समय में कीन्सियन जो मेथड है वो बहुत ज़्यादा सक्सेस नहीं रहता। सीधी सी बात है। आप ये मान के चलिए भैया, मान लो इंडिया में अभी हम लोग मान लो वीट की बात कर रहे हैं, ठीक है, मान लो मानसून बहुत खराब हुआ या यहाँ पे ड्रोट वाली सिचुएशन हो गई, तो जब एग्रीकल्चर प्रोडक्शन ही नहीं होगा तो उसमें मनी सप्लाई क्या कर लेगा? आप उसको बढ़ाते रहिए, कम करते रहिए, कोई फर्क ही नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि भैया पीछे से सप्लाई ही कम हो रही है। तो ये जो कीन्सियन मेथड है वो ज़्यादातर वेस्टर्न कंट्री में ज़्यादा सक्सेसफुल होता है, क्योंकि वहाँ पे सप्लाई की दिक्कत नहीं होती, वहाँ पे दिक्कत होती है डिमांड की। इंडिया में ये चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छे से सक्सेसफुली काम नहीं करती हैं, फिर भी आरबीआई इस चीज़ को अप्लाई करता है मोर और लेस।
तो आरबीआई क्या करता है, मनी सप्लाई को बढ़ा सकता है, घटा सकता है। इसके कई तरह तरीके होते हैं आरबीआई के पास, जैसे हमारे पास बैंक रेट होता है, रेपो रेट होता है, रिवर्स रेपो रेट होता है, आ, हमारे पास जो है स्टैट्यूटरी लिक्विड रेशो होती है, कैश रिजर्व रेशो होती है। ये सारे तरीके होते हैं आरबीआई के पास जिससे वो हमारी मनी सप्लाई को कम कर सकता है और बढ़ा सकता है। गवर्नमेंट का भी रोल होता है इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने में। जैसे मान लो इस समय मान लो कंट्री में पल्सेस की किल्लत चल रही है, तो सरकार क्या कर सकती है, उसको बाहर से इंपोर्ट कर सकती है। तो ये सरकार का काम है, ये आरबीआई का काम नहीं है, राइट। और सरकार हमारे देश में इस प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए किसानों को इंसेंटिव भी दे सकती है कि भैया आप पल्स की प्रोडक्शन को बढ़ाइए। तो ये होता है सरकार का काम। तो दोनों के मिलने जुलने से इन्फ्लेशन बेसिकली कंट्रोल होता है, सिर्फ आरबीआई यहाँ पे अकेला कुछ नहीं कर सकता। ये तो ऑलरेडी हम लोग बात कर चुके हैं मनी सप्लाई के बारे में। तो क्वांटिटेटिव ईजिंग का मतलब ये होता है जब इंटरेस्ट रेट कम होता है तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोन लेते हैं, तो जब लोन लेते हैं तो मार्केट सब में मनी सप्लाई बढ़ जाता है, जिसे क्वांटिटेटिव ईजिंग बोला जाता है। वेस्टर्न कंट्रीज में, यूरोप वगैरह में और अमेरिका में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है इसको। और मनी मल्टीप्लायर भी एक नया कॉन्सेप्ट है जो पहले हम लोगों ने शायद कभी नहीं किया होगा। देखिए मनी मल्टीप्लायर वैसे तो काफ़ी बड़ा टॉपिक है, आधे घंटे का टॉपिक रहता है, पर भी थोड़ा सा आपको बताता चलता हूँ। मनी मल्टीप्लायर का मतलब ये होता है कि जितना पैसा आप अपने खाते में सेव करते हो, आपने गए अपने अकाउंट में पैसा डिपॉजिट करवाया, उस डिपॉजिट के बिहाफ पे बैंक जो है उसको फर्दर लोन देता है, ठीक है। बैंक उसको किसी और को देगा, वो उस पैसे को कहीं और जाके डिपॉजिट करवाएगा, वो बैंक जो है उसको फर्दर जो है उस पैसे को किसी और को लोन देगा। तो ये बेसिकली घूमता रहता है, ये एक पूरा सर्कल होता है। जैसे मान लो आपके पास पाँच सौ रुपये है, यार वैसे मैं टॉपिक करवाना नहीं चाहता था मल्टी मल्टीप्लायर वाला। अब आगे मान लो पाँच सौ रुपये है, अब आपने क्या किया, इस पाँच सौ रुपये में से आपने अपने आरबीआई बैंक, सॉरी आरबीआई कह रहा हूँ, एसबीआई के अंदर जाके इसको डिपॉजिट कर दिया। अब एसबीआई के पास चले गए पाँच सौ रुपये। अब आर एसबीआई क्या करेगा, अपने पास कुछ थोड़ा पैसा अपने पास रखेगा और चार सौ पचास रुपये जो है उसको लोन में दे देगा किसी सेकंड पर्सन को। अब ये सेकंड पर्सन भी वही करेगा, ये अपने पीएनबी के अंदर जाके उसको डिपॉजिट कराएगा। अब पीएनबी क्या करेगा, चार सौ पचास में से पचास अपने पास रखेगा, चार सौ फर्दर लोन में दे देगा। तो ये चला गया लोन में। एसबीआई ने कितना लोन दिया, चार सौ पचास। पीएनबी ने कितना लोन दिया, चार सौ। तो पीएनबी ने किसको लोन दिया, किसी थर्ड पर्सन को दिया। अब ये भी ऐसा ही करेगा, है ना। थर्ड पर्सन जो है उसको अपने बैंक के अंदर, जैसे मान लो आईसीआईसीआई है, वहां पे जाके डिपॉजिट करेगा। अब आईसीआईसीआई जो है चार सौ में से पचास अपने पास रखेगा, तीन सौ पचास जो है लोन में दे देगा। तो ये जो है चलता रहता है। तो शुरुआत में जो इस पर्सन ने पांच सौ रुपये डिपॉजिट करवाए थे, उस पांच सौ रुपये के बेसिस के ऊपर बहुत ज्यादा लोन क्रिएट हो जाता है। देखिए साढ़े चार सौ, चार सौ, साढ़े तीन सौ, वो घटता रहता है ऐसे ऐसे। तो सिर्फ और सिर्फ पांच सौ रुपए के बेसिस पे इकोनॉमी के अंदर पांच हजार रुपए तक का लोन दिया जा सकता है। इसे कहते हैं मनी मल्टीप्लायर।
तो जितना पैसा मार्केट में होता है उतना पैसा एक्चुअली बैंकों के पास नहीं होता, वो सिर्फ लोन क्रिएट करते हैं। Are you getting this point? इसे कहते हैं मनी मल्टीप्लायर। तो ये कॉन्सेप्ट इन्होंने यहाँ पे बताया है। इस समय कंट्री में मनी मल्टीप्लायर बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि बैंक ज़्यादा लोन नहीं दे रहे हैं, वो थोड़ा डर रहे हैं क्योंकि लोग जो है बैंक नहीं चुका पा रहे हैं लोन को। तो इंडिया ने क्या कहा, गवर्नमेंट कहते हैं कि इन्फ्लेशन के पीछे कारण क्या है, रशिया यूक्रेन वाला इशू है, क्रूड ऑयल काफ़ी महंगा हो गया इंटरनेशनली, है ना, और हाई ड्यूटी ऑन ऑयल लगाई रही है स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों काफ़ी ज़्यादा टैक्स लगाती हैं और क्रूड ऑयल के ऊपर, इसकी वजह से हमारे यहाँ पे इन्फ्लेशन क्रिएट हो गई है। देखिए जब क्रूड ऑयल का प्राइस दोस्तों इंक्रीज होता है या डिक्रीज होता है तो ये सिर्फ क्रूड ऑयल तक ही डिपेंडेंट नहीं रहता, क्योंकि क्रूड ऑयल के ऊपर डिपेंड करता है पूरा ट्रांसपोर्ट सेक्टर, है ना। और ट्रांसपोर्ट अगर महंगा होगा तो भैया जो सामान वो ढो रहे थे, जिसको वो ट्रांसपोर्ट कर रहे थे, वो पूरा सामान भी महंगा हो जाएगा और इससे जनरेट होती है इन्फ्लेशन। तो क्रूड ऑयल क्योंकि कंट्री की बैकबोन होती है, हमारी इकोनॉमी का बिल्कुल बैकबोन है, तो जब यही महंगा हो जाएगा तो सारा सामान महंगा हो जाता है, जिससे जनरेट होती है इन्फ्लेशन। तो अभी तो सरकार को पहली बात तो क्रूड ऑयल के ऊपर फोकस किया जाना चाहिए। उसके लिए एक सोल्यूशन ये हो सकता है कि आप स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों मिलकर ड्यूटीज़ को कम करें, जो टैक्सेस होते हैं, और या फिर आप जीएसटी के अंदर भी उसको लेके आ सकते हो। वो एक बहुत बड़ा रास्ता है, उस पर अभी लोग हम लोग नहीं जाएंगे। यहाँ पे इन्होंने एक बात और बोली, इन्फ्लेशन और ग्रोथ, जो कि शायद आपने अपनी इकोनॉमी के अंदर पढ़ा होगा, I don't not know, Phillips curve की बात इन्होंने कही है। तो बेसिकली आपको एक बैलेंस बनाना होता है, it's about a balance, balance between growth और इन्फ्लेशन। अब ये क्या है, देखिए ग्रोथ का मतलब होता है हाई प्रोडक्शन, ठीक है, हाई प्रोडक्शन। प्रोडक्शन कब होगी? जब डिमांड होगी। डिमांड कब होगी? जब मनी सप्लाई होगी, है ना। तो मनी सप्लाई से डिमांड बढ़ती है, डिमांड से प्रोडक्शन बढ़ता है, प्रोडक्शन से ग्रोथ बढ़ता है। अब समस्या क्या है, मनी सप्लाई से इन्फ्लेशन भी बढ़ता है। तो ये क्या करें तो क्या करें, एक तरफ कुआं है दूसरी तरफ खाई है। अगर हम ग्रोथ करने की करने को जाते हैं तो इन्फ्लेशन इंक्रीज हो जाता है, इन्फ्लेशन कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं तो ग्रोथ कम हो जाती है। समस्या है ना, एक तरफ कुआं है एक तरफ खाई है। तो सरकार क्या करती है, एक बैलेंस अप्रोच बनाती है। बैलेंस अप्रोच मतलब सिक्स परसेंट, है ना। तो भैया इन्फ्लेशन सिक्स परसेंट से ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए और टू परसेंट से कम भी नहीं होना चाहिए। इसे कहते हैं balance between growth and inflation, इसे कहा जाता है फिलिप्स कर्व। इसके बारे में भी इन्होंने बात कही है। तो इनका कहना है कि सरकार अभी जो है इन्फ्लेशन के ऊपर फोकस करे, क्योंकि इन्फ्लेशन का सीधा सीधा सा इंपैक्ट जो है गरीब आदमी के ऊपर पड़ता है। अमीर आदमी को इन्फ्लेशन से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि उसके पास इनकम होती है, उसके पास पैसा होता है। मार पड़ती है गरीब आदमी को, उसका दूध महंगा हो जाता है बेचारे के लिए, उसको कुछ फूड कंज्यूम करना है वो महंगा हो जाता है, है ना। अमीर आदमी टैकल कर लेता है। तो इसीलिए अभी लगभग डेढ़ दो साल के बाद आरबीआई ने रेपो रेट को इंक्रीज़ किया है, क्योंकि आरबीआई ने सीधा सीधा कहा है कि भैया बहुत हो गया, मनी सप्लाई को इंक्रीज करना। अभी हम लोग Inflation के ऊपर फोकस करेंगे, ठीक है। तो ये पूरे का पूरा आर्टिकल था। आ, कुछ चीज़ें आर्टिकल के अंदर मिलेंगी आपको जो हम लोगों ने डिस्कस की हैं, कई सारी चीज़ें ऐसी भी हैं जो आर्टिकल के अंदर नहीं दी हुई थी, मैंने अपनी तरफ से ऐड करके आपको बताया है, ठीक है। थोड़ा लंबा मैंने समय ले लिया, इतना समय लेना नहीं चाहिए था वैसे, कोई बात नहीं, कभी कभी चलता है। अगला जो आर्टिकल है वो है ग्लोबल बर्ड्स के बारे में, कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आ, मुझे लगा था इंपॉर्टेंट होगा, बट इसमें कुछ चीज़ें आपके यहाँ पे मेंशन की गई हैं। एक मेंशन किया गया है आई यू सी एन और एक मेंशन किया गया है बर्ड लाइफ इंटरनेशनल। तो ये दो ऑर्गेनाइजेशन है जिसके बारे में आपको पढ़ना है। तो आपके जो नोट्स हैं एनवायरमेंट इकोलॉजी वाले, ठीक है, वहाँ पे आपको ये दोनों ऑर्गेनाइजेशन ऐड कर लेती है, कर लेनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आई यू सी एन के बारे में आपको पता ही है, आ, जो जो हमारी रेड लिस्ट होती है ये उसको इशू करता है, जिसमें critically endangered, endangered, threatened, vulnerable और वो सारी कैटेगरी होती है। और आई यू सी एन सिर्फ और सिर्फ एनिमल्स की ही बात नहीं कर, मतलब एनिमल्स की तो करता ही करता है, मैमल्स वगैरह, बर्ड्स की लिस्ट भी निकालता है। तो जो बर्ड्स की लिस्ट निकाली जाती है आई यू सी एन के द्वारा, वो लिस्ट दी जाती है बर्ड लाइफ इंटरनेशनल के द्वारा। तो बर्ड लाइफ इंटरनेशनल जो है आई यू सी एन के साथ मिलकर काम करता है बेसिकली। और इन्होंने भी एक लिस्ट निकाली है जिसमें कई सारे टू थर्टी, टू ट्वेंटी थ्री के लगभग जो है बर्ड्स वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड हैं, फोर सिक्सटी एंडेंजर्ड हैं, वो सारी लिस्ट इन्होंने निकाली है। इतने नंबर आपको याद करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। लेकिन उन्होंने जो मोटे मोटे तौर पे एक बात कही है कि इस समय जो बर्ड पॉपुलेशन है वो 48% बर्ड पॉपुलेशन एक्चुअली दुनिया में डिक्लाइन हो रही है। ये मेजर फाइंडिंग है इस पूरी की पूरी स्टडी का। और फिर उन्होंने कहा कि भैया बर्ड्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, क्यों होते हैं बताने की वैसे आपको जरूरत नहीं है। ये बर्ड्स जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं पॉलिनेशन को लेके, है ना। पॉलिनेशन करते हैं एक फूल से दूसरे फूल पे, सीड डिस्पर्स करते रहते हैं, इकोसिस्टम इंजीनियरिंग का काम करते हैं, स्कैवेंजर्स का काम करते हैं, प्रीडेटर्स भी हो, होते हैं, तो बहुत सारा काम करते हैं, पेस्ट कंट्रोल भी करते हैं, राइट, और बायोडाइवर्सिटी को एनरिच करते हैं। तो बर्ड्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो बर्ड्स की पॉपुलेशन डिक्लाइन क्यों हो रही है उसका रीजन भी इन्होंने बताया है। ग्लोबल वार्मिंग तो आप कह ही सकते हो। ग्लोबल वार्मिंग के द्वारा जो लैंड कवर होता है वो जो लैंड यूज पैटर्न है वो चेंज हो रहा है, जो फॉरेस्ट हैं उनको हम लोग एग्रीकल्चर लैंड में चेंज कर रहे हैं, वो सारी की सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो आप इसको थोड़ा सा पढ़ सकते हो। आ, अभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत आइडिया आप यहाँ से ले सकते हो, ठीक है। अगला जो आर्टिकल है हमारे पास वो तो ये हम लोगों ने कर ही लिया है ऑलरेडी, ये भी कर लिया है, हाँ ये कर सकते हैं। Plans under way on the creation of the integrated battle group. देखिए इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप का मतलब क्या होता है, इसको समझने के लिए पहले आपको थोड़ा सा हमारी जो आर्मी होती है उसका ऑर्गेनाइजेशन समझना पड़ेगा। आर्मी का ऑर्गेनाइजेशन देखें क्या होता है, इस तरह से होता है जो आपको मैंने लिस्ट यहाँ पे बनाई हुई है।
जो आर्मी में सबसे नीचे होता है सेक्शन ग्रुप, ठीक है, और सेक्शन ग्रुप से भी नीचे वैसे नीचे होता है स्क्वाड होता है। स्क्वाड बेसिकली एक पेट्रोलिंग ग्रुप होता है जिसके अंदर पाँच से छः सोल्जर्स होते हैं। इसमें एक कम्युनिकेशन करने वाले के लिए होता है रेडियो ऑपरेटर जो होता है, एक इसमें डॉक्टर होता है और और मेजर और सोल्जर तो सारे ही होते हैं, लेकिन सबकी अपनी अपनी ड्यूटी होती है। तो पेट्रोलिंग वगैरह पर्पज़ के लिए पाँच से छः लोगों का ग्रुप होता है ये सोल्जर्स का, जिसे स्क्वाड कहा जाता है, ठीक है। इसमें पेयर्स बना दिए जाते हैं। स्क्वाड से ऊपर होता है सेक्शन, ठीक है। सेक्शन को लीड करता है हवलदार, और एक हवलदार के नीचे जो है दस से पंद्रह सोल्जर होते हैं। सेक्शन से ऊपर होता है प्लेटून्स, ठीक है, जिसे जो है जेसीओ बोला जाता है उस ऑफिसर को, जूनियर कमांडिंग ऑफिसर होते हैं। इसके अंदर तीस से चालीस सोल्जर्स होते हैं, ठीक है। वो एक प्लेटून होता है पूरा। प्लेटून से ऊपर होता है जिसको जिसे बोलते हैं कंपनी, इसे राइफल कंपनी बोल सकते हैं, नॉर्मली कंपनी भी बोलते हैं, जिसके अंदर तीन से छह प्लेटून्स होते हैं। मतलब इसके अंदर आप ये समझ लीजिए कि वन ट्वेंटी के लगभग लगभग सोल्जर्स होते हैं, और कुछ हेल्प ग्रुप्स भी होते हैं इधर उधर से हेल्प करने वाले। इसे लीड करते हैं लेफ्टिनेंट कर्नल, ठीक है। लेफ्टिनेंट कर्नल से ऊपर होते हैं जिसे बोला जाता है कर्नल। कर्नल लीड करते हैं बटालियन को। बटालियन के अंदर होते हैं नाइन हंड्रेड से लेके वन थाउजेंड तक के सोल्जर्स होते हैं और, और सपोर्ट स्टाफ होता है। कर्नल से ऊपर होते हैं ब्रिगेडियर। ब्रिगेडियर जो है वन स्टार ऑफिसर होते हैं, ठीक है, वन स्टार ऑफिसर होते हैं। तो ये लीड करते हैं एक ब्रिगेड को। ब्रिगेड के अंदर होते हैं लगभग तीन हजार के लगभग सोल्जर्स होते हैं और सपोर्ट स्टाफ होता है, ठीक है। ब्रिगेड से ऊपर होता है डिवीजन। डिवीजन को लीड करते हैं कौन? मेजर जनरल डील, डील करते हैं। मेजर जनरल जो है टू स्टार ऑफिसर होता है, ठीक है। और इसके अंदर कम से कम तीन से चार जो है ब्रिगेड्स होती हैं, तो दस हज़ार से बारह हज़ार के लगभग लगभग जो है यहाँ पे हमारे सोल्जर्स रहते हैं। उससे ऊपर होता है कोर्प्स। कोर्प्स के अंदर जो है तीन से चार डिवीजन तक हो सकती है, ठीक है। आ, मतलब साठ सत्तर हज़ार इसके अंदर सोल्जर हो सकते हैं, बहुत बड़ी कोर्प होती है। और कोर्प को लीड करने कौन करता है? लेफ्टिनेंट जनरल ही डील करते हैं, ये भी थ्री थ्री स्टार ऑफिसर होते हैं, ठीक है। फिर सबसे ऊपर आती है कमांड। कमांड जो है उसको लीड कौन करते हैं? उसके लीड करते हैं लेफ्टिनेंट जनरल, जो कि आर्मी कमांडर होते हैं, ये भी थ्री स्टार ऑफिसर होते हैं। और इनसे सबसे ऊपर आता है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, जिसे बोला जाता है जनरल, है ना, वो इनको लीड करते हैं। तो इंडिया में जो है इस समय कितनी कमांड है? सेवन कमांड है, जिसमें से एक ट्रेनिंग कमांड है जो शिमला के अंदर है, और भी कई सारी कमांड है, जैसे सेंट्रल कमांड है जिसका हेडक्वार्टर लखनऊ के अंदर है, एक सदर्न कमांड है जो कि पुणे के अंदर है, वेस्टर्न कमांड है जयपुर के अंदर है। तो इस तरह की कई सारी कमांड हमारे पास हैं। तो ये तो आपको समझ में आ गया। अब देखिए होता क्या है, अब जब हम लोग इंडिया की बात करते हैं तो ये बड़ी बड़ी कमांड्स होती हैं। तो हमारे यहाँ पे जो एक बहुत बड़ी कमांड है वो वो है वेस्टर्न सेक्टर कमांड होती है, ठीक है। वेस्टर्न सेक्टर कमांड जो है पाकिस्तान को ध्यान में रख के यहाँ पे स्टेशन की गई है। एक हमारे पास ईस्टर्न कमांड है जो कि चाइना को ध्यान में रख के बनाई गई है, तो अगर कोई इशू हो जाता है तो वो तुरंत के तुरंत चीज़ें कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ समस्या हुई, जब दो हज़ार एक में संसद भवन पे अटैक हुआ तो पाकिस्तान के द्वारा फोर्स किया गया था।
तो इंडिया गवर्नमेंट चाहती थी कि जल्दी से जल्दी हमारी आर्मी को बॉर्डर के ऊपर डिप्लॉय कर दिया जाए, जल्दी से जल्दी, है ना, वेरी फास्ट। लेकिन इसमें समस्या हो गई। समस्या ये हुई कि हम उसको स्टेशन करने के लिए तीन हफ्ते लग गए। अब भैया तीन हफ्ते में तो अगली अगले वाले भी अपने आप को प्रिपेयर कर लेते हैं। अटैक का मतलब हो, अटैक तभी सक्सेसफुल होता है जब वो आप जब उसके अंदर सरप्राइजिंग एलिमेंट होता है। अगर आपने दुश्मन को सरप्राइज ही नहीं दिया तो भैया फिर दुश्मन तैयार हो जाएगा। ये समस्या इंडिया को 2000 में नजर आई। इंडिया को यहाँ पे डिप्लॉय करने में दो तीन हफ्ते का समय लग गया। तो इंडिया चाहता था कि कुछ ऐसा करे ताकि छोटी छोटी ब्रिगेड हो और उनको बहुत जल्दी यानी कि 12 से 48 घंटे के अंदर ही डिप्लॉय किया जा सके। ये बहुत फास्ट होनी चाहिए, अजाइल होनी चाहिए, एक्टिव होनी चाहिए, राइट, और कम से कम समय ले। इसके लिए इंडिया ने उस समय एक, एक, एक जो है पॉलिसी चलाई जिसे कहा जाता है जिसे कहा जाता है, मैं थोड़ा ध्यान नहीं रहा इसका नाम, क्या बोलते थे इसको, इसके अंदर दिया हुआ था, हाँ हाँ, cold star doctrine, sorry cold star doctrine, इतनी सारे फैक्ट होते हैं, कोल्ड स्टार डॉक्ट्रिन कहा जाता है। हालांकि इंडियन गवर्नमेंट ने इसको डिनाई किया था, लेकिन अभी जब पुलवामा में अटैक हुआ और हम लोगों ने सर्जिकल स्ट्राइक किया तब दोबारा से कोल्ड स्टार डॉक्ट्रिन वो जो है सामने आई। कोल्ड स्टार डॉक्ट्रिन क्या रहता है, एक ब्रिगेड लेवल का एक एक हमारे पास यूनिट रहती है जो कि अपने आप में सेल्फ सफिशिएंट होते हैं और वो बहुत ही फास्ट मूव कर सकते हैं। तो उसे कहा जाता है दोस्तों इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप्स। तो अभी इंडियन आर्मी के अंदर हम लोग कुछ चेंजेस कर रहे हैं, ब्रिगेड लेवल पे हम लोग ऐसी यूनिट्स बनाएंगे जो बहुत ही फास्ट चल सकती हैं, क्योंकि चाइना से अभी हम लोगों को बिल्कुल एक्टिव थ्रेट है। पहले हमें थ्रेट सिर्फ पाकिस्तान से हुआ करता था, अभी चाइना वालों ने भी नाक में दम कर दिया है, तो जिसके लिए सरकार जो है इसको बनाने की यहाँ पे कोशिश कर रही है। ठीक है, तो आप इस आर्टिकल को थोड़ा सी सेंस में पढ़ सकते हो। एक नया टाइप का आर्टिकल था, पहले हम लोगों ने आर्टिकल पढ़े नहीं है, तो मैंने सोचा शायद आपको थोड़ा समय देकर इसको करवाया जाए। अगला आर्टिकल होता है more stringent norm for the social media platform in works. लेकिन यहाँ पे मैं आपको सिर्फ एक चीज़ कराऊंगा और वही चीज़ आपको पता होनी चाहिए। इसे कहा जाता है हार्बर, सेफ हार्बर प्रोसेस या सेफ हार्बर पॉलिसी। ये सेफ हार्बर पॉलिसी क्या होता है ये आपको बताऊंगा मैं। देखिए, अब मान लो आप फेसबुक के ऊपर कुछ अपलोड करते हो, ठीक है, आपने कोई न्यूज़ आर्टिकल डाल दिया फेसबुक के ऊपर, आपको अच्छा लगा, आपने पढ़ा, आपने उसको डाल दिया, या फिर आपने कुछ लिख दिया वहां पे, ठीक है, यू हैव रिटन समथिंग, आपने कोई स्टेटस डाला, उस स्टेटस में आपने किसी को बहुत ज़्यादा गालियां दे दी। अब उस पोस्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? आपने जिसने पोस्ट डाली है आप रिस्पॉन्सिबल हो, या फिर वो प्लेटफॉर्म यानी कि फेसबुक रिस्पॉन्सिबल है।
इसको कहा जाता है safe harbour rule. Safe harbour rule के तहत आप फेसबुक को कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि Facebook is just a platform. गलती किसकी है? वो लिखने वाले की है, वो पोस्ट करने वाले की है। तो अभी दुनिया भर में इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को बेसिकली एक सेफ्टी प्रोवाइड कराई गई है और ये काफ़ी एक कानून के तहत प्रोवाइड कराई गई है, राइट। जैसे आपने कोई न्यूज़ आर्टिकल वगैरह वहाँ पे डाला जो कि काफ़ी ऑफेंसिव हो सकता है, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? क्या फेसबुक है? नहीं, जो आदमी अपलोड करता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है। तो अभी क्या है ना, लेकिन आप एक चीज़ देखिए, मान लो The Hindu में कोई न्यूज़पेपर में कोई कंट्रोवर्शियल आर्टिकल आ जाता है, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? इसके लिए The Hindu रिस्पॉन्सिबल है, कोई और रिस्पॉन्सिबल नहीं है। तो आने वाले समय में क्या हो रहा है, लोग ज़्यादातर जो न्यूज़ है वो डिजिटल मीडिया से कंज्यूम करते हैं। तो इसलिए दुनिया भर में सरकारें कोशिश कर रही हैं कि इन प्लेटफॉर्म को भी रिस्पॉन्सिबल बनाया जाए, ठीक है। तो उसी को लेकर जो है थोड़ा सा आर्टिकल है, अभी कुछ होने वाला नहीं है ऐसा अभी धीरे, क्योंकि ये प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्शियल रहती है, लेकिन सरकार चाहती है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को और ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल बनाया जाए, अकाउंटेबल बनाया जाए। आप क्या कहते हो, ऐसा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? आप अपना कमेंट सेक्शन में नीचे मुझे बता सकते हैं, ठीक है। शिव कुमार शर्मा जी हैं, जम्मू कश्मीर से बिलोंग करते थे और बहुत बड़े संतूर, जैसे जो इंस्ट्रूमेंट है ये संतूर होता है, इसको बजाते थे। सबने सुना होगा इनको बहुत बार, बचपन से सुनते आ रहे हैं हम लोग, राइट। और कश्मीर वैली से बिलोंग करते हैं तो कहा जाता है कि ये आ, सूफी और भक्ति आ, और शेवाइट जो ट्रेडिशन है उनका मिलन है बेसिकली, और बहुत बड़े थे भैया, और पद्म विभूषण इनको मिला हुआ है, बहुत फेमस है। तो जो है इनकी कल डेथ हो गई, इनकी जो है उस 83 इयर्स के थे, तो उसको लेके आर्टिकल है, थोड़ा बहुत आप इनके बारे में पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे कुछ खास है नहीं, जो है ये लास्ट आर्टिकल हमारे पास बचता है जो इकोनॉमी सेक्शन से आता है। इसमें जो है बात कही गई है किसकी, जी एस डी पी की, मतलब ग्रोस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। हम इसके बारे में पहले भी बातें कर चुके हैं कि हर साल क्या होता है, जो स्टेट्स होते हैं उनको टारगेट दिया जाता है कि आप कितना पैसा लोन में बोरो कर सकते हो, आप उससे ज़्यादा लिमिट नहीं कर सकते, ठीक है। और जो स्टेट से जो स्टेट जो लोन लेता है उसे कहा जाता है स्टेट डेवलपमेंट लोन। ये हम लोगों ने कल भी बात किया था जब आपका मैंने ट्रेजरी बिल के बारे में बताया था, स्टेट लोन्स के बारे में बताया था जिसे स्टेट डेवलपमेंट लोन कहते हैं, और जिसमें हम लोगों ने जी सेक के बारे में बात किया था, गवर्नमेंट सिक्योरिटी। तो इसके तहत जो है स्टेट पैसा ले सकते हैं, आ, लेकिन स्टेट को पैसा लेने की लिमिटेशन होती है, वो अनलिमिटेड नहीं ले सकते, राइट। तो ये थोड़ा सा आर्टिकल इसके बारे में पढ़ सकते हो अगर आप पढ़ना चाहो तो, हालांकि कुछ खास डिटेल इसके अंदर दिया नहीं हुआ है। तो दोस्तों यही थे आज के न्यूज़पेपर के आर्टिकल, आपको आई होप ठीक ठाक लगा होगा। आज ऐसे कोई आर्टिकल खास थे नहीं जिसके लिए आपको अलग से बहुत ज़्यादा नोट्स मुझे मैं बनाऊँ, तो पीडीएफ वगैरह आप आज एक्सपेक्ट मत करना, क्योंकि सारे आर्टिकल लगभग लगभग रिपीटेड ही थे और कोई ऐसा बहुत ज़बरदस्त वाला आर्टिकल भी मुझे नहीं लगा जो कि नोट्स बनाए जा सकते हैं। तो यही है आज के लिए। अगर आपको आज की एनालिसिस ठीक ठाक लगी है तो आप वीडियो को लाइक तो ज़रूर करें, आ, लेकिन अगर आप current affairs का ज्वाइन करना चाहते हैं हमारा प्रोग्राम, वो भी हमने लॉन्च कर दिया है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओगे तो वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा, एक व्हाट्सएप का नंबर भी वहाँ पे दिया हुआ है। और आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन लेनी है हमारे किसी भी प्लान को लेके, चाहे वो टेस्ट सीरीज हो, चाहे वो फाउंडेशन कोर्स हो, चाहे वो current affairs का कोर्स हो, राइट, चाहे वो मेन आंसर राइटिंग प्रैक्टिस वाला कोर्स हो, कोई भी हो, आप उसको डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक के ऊपर क्लिक करके आ, उसको एडमिशन ले सकते हो। अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो व्हाट्सएप नंबर आपको दिया हुआ है, वहाँ से भी जाके इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much, all the best, जय हिंद।